संक्षिप्त में ये जानने के बाद कि भूगोल क्या है और साथ ही भूगोल क्यों पढ़ना चाहिए, भूगोल में क्या समाहित है, हम अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। एक स्वाभाविक प्रश्न आता है फिर से कि थोड़ा सा और विस्तार से जानने की इच्छा होती है कि आखिर भूगोल है क्या, उसमें क्या चीज़ें समाहित हैं। जैसा मैंने कहा, सभी तरह की प्राकृतिक विभिन्नता जो दृश्यमान पृथ्वी की सतह में एक समान नहीं है। शब्दों को ध्यान रखिए, सभी तरह की प्राकृतिक विभिन्नता। प्राकृतिक विभिन्नता का अर्थ, जैसा मैंने जलवायु का उदाहरण दिया, हर क्षेत्र की जलवायु अलग-अलग, हर क्षेत्र की वनस्पति संरचना अलग-अलग, हर क्षेत्र की मानव संरचना अलग-अलग, आहार विहार आवास प्रक्रिया सबकी अलग-अलग, सामाजिक प्रक्रिया अलग-अलग। इसका जो जो दृश्यमान पृथ्वी में दिखाई देता है वो एक तो है नहीं, विभिन्नता है। दिख, दिखती हुई चीज़ों में विभिन्नताएँ हैं, जो हमें नेकेड आंखों से जो दिखाई दे रहा है वह सब भिन्न भिन्न है। हम इनको, इनके दो तरह के स्वरूप मान सकते हैं। दो तरह के स्वरूप, एक रूपता तो है नहीं, तो दो तरह के हम स्वरूप की बात करें। मूल रूप से एक तो पहला है भौतिक स्वरूप और दूसरा है सामाजिक एवं सांस्कृतिक स्वरूप, जिसका जिक्र पहले हमने बहुत संक्षिप्त में किया आपको। भौतिक स्वरूप क्या है? Physical structure, physical appearance, physical structure, physical appearance, भौतिक स्वरूप। और हमारा जो विषय भी है वह है भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत। तो ये भौतिक क्या है? भौतिक यानी फिजिकल, जो दिखाई देता है सामने, जो दृश्यमान है। प्राकृतिक, प्राकृतिक क्षेत्र की बात कर रहे हैं, प्राकृतिक मुद्दों की बात कर रहे हैं, उसमें जो दिखाई देता है उसे हम कहते हैं भौतिक स्वरूप। भौतिक स्वरूप आप समझ जाएंगे। भौतिक स्वरूप अर्थात जो चीज़ें दिखाई देती हैं, नदी, नाले, पर्वत, झाड़ियाँ, वनस्पति, पशु पक्षी, जानवर, जल और उसके साथ ही अन्य बहुत झीलें, पहाड़, पठार, मैदान, अनड्यूलेटेड लैंड, असमतल जमीनें आदि आदि, जंगल, ये सब भौतिक में आता है क्योंकि ये हमें दिखाई दे रहा है, दृश्यमान है और प्रकृति का बनाया हुआ है, प्राकृतिक है। ये हो गई भौतिक। दूसरा है सामाजिक संरचना, सामाजिक स्वरूप, सामाजिक व सांस्कृतिक स्वरूप, सोशल एंड कल्चरल फ़ील्ड। इसमें क्या आता है? वे परिवर्तन जो मानव ने किए हैं, इसके अंतर्गत हम उन परिवर्तनों के परिणाम और उनके कारकों को समझेंगे जो मानव निर्मित हैं। उदाहरण के लिए मानव ने गाँव बनाया, शहर बनाए, नहरें बनाई, सड़कें बनाई, रेल मार्ग बनाए। उसके अलावा भी उसने बाजार बनाए, व्यापारिक केंद्र बनाए, बंदरगाह बनाए। तो ऐसे प्राकृतिक संसाधनों से मानव निर्मित जो चीज़ें हैं उनका अध्ययन हम सामाजिक और सांस्कृतिक स्वरूप में भूगोल के करेंगे और करते हैं। भौतिक और सांस्कृतिक इन दोनों के बीच एक परस्पर संबंध है। आपको याद होगा मैंने पूर्व में कहा कि आदि मानव का विकास होते होते आदि मानव आज जहाँ पहुँचा है, दूसरी ओर प्रकृति पूर्व में जहाँ थी और आज जहाँ है, इसका जो संबंध है, इसका जो बैलेंस है, इसका जो संबंध है, मानव का विकास बनाम प्रकृति, ये संबंधों का, पारस्परिक संबंधों का, अंतर्विहीन संबंधों का और इनका अध्ययन हम इस भूगोल विषय में करते हैं। इसका संकेत, इसका एक हमको एक स्वरूप मिल जाता है। इसलिए भूगोल क्या है, इस प्रश्न का उत्तर अब आप समझ गए होंगे, सरल है। साधारण शब्दों में यह पृथ्वी के धरातल की व्याख्या है, धरातल की व्याख्या और वर्णन करने वाला विषय है। इसकी व्याख्या और साथ में इसका वर्णन, किसका? धरातल का। ये सबसे सरल परिभाषा हो सकती है भूगोल की। लेकिन समय के साथ साथ भूगोल का विकास होता गया विषय के रूप में भी, और मूल बात धरातल ही रही, लेकिन परिभाषाओं में कुछ सुधार हुए और अन्य भूगोलवेत्ताओं ने कुछ अन्य परिभाषाओं से अब भूगोल को पहचानने की आ, कोशिश की। उदाहरण के लिए अमेरिकन भूगोलवेत्ता हार्ट वॉन, ये अमेरिका के थे। इन्होंने हार्टशॉर्न ने सबसे पहले उन्नीस सौ उनचालीस में एक पुस्तक लिखी, 1939 में एक पुस्तक लिखी जिसका नाम था नेचर इन Geography. Geography यानी भूगोल और नेचर यानी प्रकृति। Geography में प्रकृति, यदि इसका अनुवाद हम करें तो ये होगा। उसके बाद उन्होंने ही, हार्टशॉर्न ने ही स्वयं उन्नीस सौ उनसठ में इसमें दूसरी पुस्तक लिखी, उन्नीस सौ उनसठ में, 1959 में। इसमें उन्होंने लिखा perspective on nature of geography. पहली पुस्तक थी नेचर इन Geography और दूसरी पुस्तक थी perspective on nature of geography. Perspective माने अलग अलग तरीके से Geography को समझने का प्रयास। तो इसमें उन्होंने भूगोल को परिभाषित किया और लिखा कि भूतल के विविधता रूपी लक्षणों का, धरातल के विविधता रूपी जो विविधता है उसके लक्षणों का शुद्ध, व्यवस्थित और तर्कपूर्ण अध्ययन, इसको व्याख्या करना भूगोल का लक्ष्य है। मैं पुनः दोहरा दूं कि उनके अनुसार, हार्टशॉर्न के अनुसार, भूतल के विविधता रूपी लक्षणों का शुद्ध, व्यवस्थित और तकनीक तर्कपूर्ण विवरण एवं व्याख्या करना ही भूगोल का उद्देश्य है, भूगोल का लक्ष्य। ये परिवर्तन क्यों होते हैं, परिवर्तनों के कारण और उसके परिणाम, फिर उन परिणाम परिणामों के कारण और फिर उसके आगे परिणाम आदि आदि। यही उनके अनुसार भूगोल का मुख्य लक्ष्य।
सर्वप्रथम भूगोल शब्द का प्रयोग पहली बार एरेटोस्थनीज एरेटोस्थनीज नामक एक ग्रीक विद्वान ने किया था, जिसका काल 276 से लेकर एक सौ चौरानवे ईस्वी पूर्व का है। एरेटोस्थनीज 276 से एक सौ चौरानवे ईस्वी पूर्व।
भूगोल अर्थात ज्योग्राफी, ये जो शब्द है ग्रीक शब्द है, ग्रीक भाषा का शब्द है और दो शब्दों के मेल से बना है, जियो और ग्राफोस। जियो का अर्थ है पृथ्वी। आपको बच्चों यही बता दें कि अंग्रेजी में कहीं भी यदि जी ई ओ जियो शब्द आता है या तीन अक्षर जी ई ओ जियो एक साथ आते हैं तो समझ जाइए अपने आप कि इस शब्द का ताल्लुक धरती से है, पृथ्वी से है। जैसे ज्योग्राफी, जियोलॉजी, जियोमेट्री, जियोफिजिक्स आदि आदि। तो जहां भी जी ई ओ जियो आए समझ जाइएगा इसका संबंध पृथ्वी से, धरती से है। तो यहां भी जियो का अर्थ पृथ्वी और ग्राफोस, ग्राफोस यानी वर्णन, इन दो शब्दों से ज्योग्राफी शब्द बना है जिसे हिंदी में भूगोल कहते हैं। अंग्रेजी भाषा में हम कह सकते हैं इसे विवरण, जिसे वर्णन कहा गया है उसे हम विवरण भी मान सकते हैं। दोनों को साथ रखने पर इसका एक जो अर्थ है, जियो और ग्राफोस, इन दोनों को आप साथ रखें तो इसका अर्थ होता है पृथ्वी का वर्णन। इसलिए सामान्य भाषा में भूगोल वह विज्ञान है। ख्याल रखेंगे, भूगोल एक विज्ञान है, ऐसा विज्ञान जो पृथ्वी के धरातल का अध्ययन करता है, उसका वर्णन करता है। धरातल, पृथ्वी के धरातल से इसका मुख्य संबंध है। परंतु धीरे-धीरे भूगोल एक बहुत बहुआयामी विषय हो गया, बहुत विकसित होता गया और भूगोल की अनेकों अनेक शाखाएं बनती गईं, क्योंकि इतना विस्तृत विशालकाय विषय हो गया कि यह संभव नहीं था कि मात्र एक भूगोल विषय के अंतर्गत ही इनको समझा जाए। इस पूरे बहुआयामी प्रकृति को पृथ्वी के समझ लिया जाए। उदाहरण के लिए पृथ्वी पर अनेक प्राकृतिक विज्ञान जैसे मृदा, मिट्टी, मौसम विज्ञान, समुद्र विज्ञान, वनस्पति शास्त्र, जीव विज्ञान, ये सब आए। साथ ही सामाजिक विज्ञान की यदि बात करें, अभी जो मैंने बताया वो तो प्राकृतिक विज्ञान, अब सामाजिक विज्ञान में क्या आते हैं? अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, राजनीति शास्त्र, इतिहास आदि।
ये धरातल के विभिन्न पक्षों का वास्तविक अध्ययन करते हैं। यहाँ शब्द वास्तविक बहुत महत्वपूर्ण है कि इन दोनों विज्ञानों में, प्राकृतिक विज्ञान और सामाजिक विज्ञान में जो विषयों का भी मैंने ज़िक्र किया, बताया है, इनमें मूलतः हम वास्तविक अध्ययन करते हैं। भूगोल जो है वो पृथ्वी का वर्णन करने वाला विषय है, परंतु भूगोल अन्य विज्ञानों से अलग है और अलग होते हुए भी उसके साथ उसकी निकटता है। किसी न किसी रूप में वह सामाजिक विज्ञान और प्राकृतिक विज्ञान के विषयों से कनेक्टेड है, उससे जुड़ा हुआ है। भूगोल निरंतर प्राकृतिक एवं सामाजिक विज्ञानियों, विज्ञान की जानकारियाँ हासिल करता है। वो इन विज्ञानों से जानकारियाँ लेता है, सूचनाएँ लेता है और उनका भौगोलिक दृष्टि से विश्लेषण करता है। भौगोलिक दृष्टि से विश्लेषण का अर्थ, जैसे उदाहरण के लिए एक मकान, एक निवास बनना है या एक मकान हमने बना हुआ देखा, मकान का यदि अध्ययन करना है, निवास का अध्ययन करना है, तो वह विज्ञान अलग होगा जिसमें निवास किस चीज से बना है, कितना उसका आयत क्षेत्रफल है, आ, कितनी उसकी लाइफ होगी, उसके कॉलम्स, उसकी मजबूती आदि को देखा जाएगा। लेकिन उन चीजों से क्यों बना है और जलवायु से इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, कॉलम्स की मोटाई कितनी है, वो तो एक अन्य विषय हो गया, लेकिन इतनी क्यों है, उसके पीछे भौगोलिक कारण है क्या? मिट्टी के अलग-अलग गुणों को देखते हुए कॉलम की मोटाई तय की जाती है। तो यही बात यहाँ पर है कि भूगोल पृथ्वी का वर्णन करने वाला विषय, किंतु भूगोल अन्य विज्ञानों से भिन्न होते हुए भी बड़ा निकट। भूगोल निरंतर प्राकृतिक और सामाजिक विज्ञानों की इस तरह की जानकारियाँ जैसा मैंने दिया, उनको लेकर उनका विश्लेषण करता है। तो विश्लेषण करने वाला विषय, अन्य विज्ञानों से जानकारी लेकर उनका विश्लेषण करने वाला विषय भौगोलिक दृष्टि से वह भूगोल कहलाएगा। हार्टशॉर्न ने स्पष्ट किया कि भूगोल एक अंतर संबंधित विषय है, एक अंतर संबंधित विज्ञान है। अंतर संबंधित का अर्थ है पर्यावरण और मानव, इन दोनों के बीच के संबंध का अध्ययन। मानव का विकास, उसका परिणाम पर्यावरण पर क्या पड़ रहा है, पर्यावरण में होने वाले परिवर्तन, उसका प्रभाव मानव पे क्या पड़ रहा है और किस दृष्टि से ये दोनों दोनों एक दूसरे को प्रभावित कर रहे हैं और इन आगे इसकी क्या संभावनाएँ हैं, यही भूगोल का अध्ययन है, भूगोल का संबंध है। इसका वैज्ञानिक अध्ययन जरूरी है। ब्रिटिश भूगोलवेत्ताओं ने, जो इंग्लैंड के हैं, उन्होंने एक दूसरी परिभाषा दी थोड़ी कि भूगोल पृथ्वी के धरातल का अर्थ है, यानी भूगोल का सारा संबंध धरातल से लेना देना है, यह बात इन्होंने भी कही। और इसमें विभिन्न क्षेत्रों के अंतर और संबंधों का अध्ययन, हर क्षेत्र अलग-अलग क्यों है और इनमें एक क्या संबंध है, इसका अध्ययन ही भूगोल है, ऐसा ब्रिटिश भूगोलवेत्ताओं का कहना था। सत्रहवीं सदी में वारेनियस नाम के भूगोलवेत्ता ने 1622-1650 के काल में एक और परिभाषा दी। 1622 की बात कर रहा हूँ। वरेनियस की परिभाषा थी कि पृथ्वी की सतह को केंद्र माने, यानी जितनी भी परिभाषाएँ अभी तक हमने पढ़ी हैं, सुना है, उसमें धरातल से इसका ताल्लुक है। और वरेनियस तो कहते हैं कि वह तो केंद्र बिंदु है, इस विषय के अध्ययन का केंद्र बिंदु है, उसे केंद्र मानकर समझने समझाने वाली विद्या, धरातल को केंद्र मानकर समझने समझाने वाली विद्या, और उसके साथ उसके अंतर्गत जलवायु, जल, मरुभूमि, धरातलीय लक्षण और खनिज, पशु, मानव जैसे तत्वों का निरीक्षण और वर्णन। अर्थात ये बहुत ही अच्छी ये परिभाषा आपको और स्पष्ट करेगी भूगोल के अध्ययन क्षेत्र को। धरती को केंद्र मानते हुए उसके धरातल को मानो, यदि धरातल मरुभूमि है तो मरुभूमि होने से के कारण क्या थे, इसका अध्ययन।
और इन कारणों को जानने के बाद इनका जलवायु पर क्या असर हुआ, मानव पर क्या असर हुआ, नदी नालों पर क्या असर हुआ, सतह पर क्या अंतर पड़ा और उसके साथ ही वनस्पति आदि में क्या अंतर पड़ा, साथ ही धरातल स्वयं में क्या अंतर पड़ा, ये इसका अध्ययन किया जाता। अब इन सब परिवर्तनों के बाद निश्चित रूप से मरुभूमि में नगर, शहर, पानी, औद्योगिक विकास, वैज्ञानिक विकास, व्यापारिक वृद्धि, ये सब भी बहुत प्रभावित होते हैं। क्योंकि वो मरुभूमि है तो इनमें से कई चीज़ें वहाँ नहीं होंगी। नगर विकास जो होगा वो थोड़े दूसरे तरीके का होगा। पानी की कमी कितनी है, पानी कितना है, ये भी इसका हिस्सा है। तो कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि वरेनियस की जो परिभाषा थी कि पृथ्वी की सतह को केंद्र मान उसे समझने समझाने वाली विद्या, जिसके अंतर्गत जलवायु, जल, मरुभूमि, धरातली लक्षण, खनिज, पशु, मानव, इन सब की विभिन्नताओं का निरीक्षण करना, समानताओं का अध्ययन करना और निष्कर्ष निकालना, यह भूगोल का दायरा है। हजारों साल बल्कि लाखों वर्षों के परिवर्तनों से स्पष्ट है कि भूगोल प्रकृति व मानव को समग्र इकाई के रूप में देखता है। भूगोल जो है वो मानव और प्रकृति को एक यूनिट के रूप में देखता, एक इकाई के रूप में देखता है। उसी की जो अंतःक्रिया है, इस इकाई के अंतर्गत मनुष्य और प्रकृति के बीच का जो क्रियात्मक गतिविधियाँ हैं, उसी को अध्ययन, उसी को हम भूगोल में समाहित करते हैं और भूगोल में हम उसी का अध्ययन करते हैं। बारंबार इस बात को बताया जा रहा है, समझाने की कोशिश है कि भूगोल प्रकृति और मानव के बीच की रस्साकशी का अध्ययन है। यदि एक शब्द में कहा जाए, कभी मानव ने खींचा अपने को और प्रकृति नीचे हुई, प्रकृति को नियंत्रित किया, कभी प्रकृति ने हावी होकर प्रतिरोध किया, मानव गिरा। ये जो उतार चढ़ाव है, जिसके वर्तमान में हम बहुत उदाहरण देख रहे हैं, जहां प्रकृति ने अनेकों अवसरों पर बड़ा रौद्र रूप धारण किया है और अपनी खीज कहना चाहिए एक तरीके से जताई है मानव द्वारा प्रकृति को नियंत्रित करने के प्रयास के खिलाफ। मानव प्रकृति और प्रकृति मानव को प्रभावित करें। मानव प्रकृति को प्रभावित कर रही है और प्रकृति जो है वो मानव को प्रभावित कर रहा है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि मानव और प्रकृति दोनों भूगोल के एक अभिन्न अंग हैं। जो परिवर्तन जो भी आदि मानव से लेकर आज तक जो हो रहे हैं, हम चलिए देखते हैं कि वस्त्र, आवास, भोजन, इसमें जो भी परिवर्तन हुआ आदि मानव से लेकर आज तक, ये परिवर्तन के पीछे हम ये कह सकते हैं बल्कि व्यवसाय रहन सहन में कि इस रस्साकशी का स्पष्ट प्रभाव दिखता है। आदि मानव कंदमूल खा के रहता था, प्रकृति से बहुत डरता था, प्रकृति ने जो दिया जो फेंका उसको उसने खाया। समय के साथ साथ आदि मानव ने खेती करना सीखा, आग जलाना सीखा, तो उसने भोजन, उसने अपने भोजन का स्वरूप बदला। धीरे धीरे अब मानव प्रकृति को एक तरीके से नियंत्रित करके बता रहा है कि उसे अब क्या, प्रकृति को अब क्या देना है, अब प्रकृति उन्हें क्या दे। जो वनस्पतियों में जो ग्राफ्टिंग होती है, वह ग्राफ्टिंग क्या है? मानव के द्वारा प्रकृति में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले जो वनस्पति हैं उनके रूप को बदलने का प्रयास, उनके नए रूप मानव के द्वारा लाने का प्रयास, प्रकृति के द्वारा नहीं। हाँ, प्रकृति की मदद ली गई, प्रकृति की मदद के बिना संभव नहीं है, लेकिन नियंत्रण किसका? मानव का। तो यही जो परिवर्तन है, यही जो प्रक्रिया है कि वस्त्र, आवास, भोजन आदि में प्रकृति का स्पष्ट प्रभाव आदिम अवस्था से उठते हुए प्रकृति के साथ आदि मानव ने बहुत बार समझौता किया। ये जो शुरू में जो कंदमूल फल खाए, ये क्या था? समझौता तो था। फिर धीरे धीरे उसने उसमें मॉडिफिकेशन किया। मॉडिफिकेशन का अर्थ हम कह सकते हैं एक तरीके से परिवर्तन। तो एडेप्टेशन और मॉडिफिकेशन, समझौता और परिवर्तन, यह मानव की नीति रही। उसने समझौते किए, फिर परिवर्तन भी किए और इस प्रकार मानव का विकास सतत रूप से होता गया। उसने प्राकृतिक संसाधनों का समुचित उपयोग किया और उसके अपने कार्य क्षेत्र का जब प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करने लगा और समुचित रूप से उपयोग करने लगा, उसका कार्य क्षेत्र का दायरा बढ़ा। तो कार्य क्षेत्र का दायरा बढ़ने से, तकनीकी प्रगति से, वैज्ञानिक सोच से उसने जो मानव ने अपने ऊपर भौतिक पर्यावरण द्वारा जो लगाए गए बंधन थे उसको ढीला कर दिया। इस बात को बिल्कुल अच्छी तरह समझने की कोशिश करें कि आदि मानव ने अपने बुद्धि के बल पर, अपनी ताकत के बल पर, अपने कौशल के बल पर और उसके साथ ही अपने कार्य क्षेत्र में विस्तार के द्वारा इस प्रकार के प्राकृतिक बंधन को ढीला करने में सफलता पाई और सक्षम हो गया। और यही रस्साकशी सतत रूप से चल रही है और इसी का अध्ययन भूगोल का एक अंतरंग हिस्सा है। इस रस्साकशी का अध्ययन ही एक इसका मानव विकसित तकनीकी ज्ञान ने उसकी क्षमता को बढ़ा दिया। मानव का जो समय के साथ साथ जो उसने विज्ञान, वैज्ञानिक प्रगति की, तकनीकी ज्ञान बढ़ाया और विभिन्न तरह के यंत्रों का, संयंत्रों का उसने आविष्कार किया, खोज की, उससे परिणाम क्या हुआ? उसे अवकाश मिला। अवकाश का परिणाम क्या हुआ? अवकाश अर्थात सोचने के लिए समय, समय मिला। जो कार्य वह दिन भर में, इतना सा कंदमूल पहले वो दिन भर में इकट्ठा कर पाता था, अब वह वैज्ञानिक सोच, वैज्ञानिक प्रगति के बल पर वह बहुत ज़्यादा उत्पादन करने लगा। तो इस प्रकार जो समय उसको मिला, उस समय में उस, उस समय का उपयोग उसने उत्पादन बढ़ाने में लगाया और अपनी आवश्यकताओं को पूर्ण किया, उसके उत्पादन को बढ़ाया। यही संभव उसके लिए था, बढ़ाना उसने संभव किया। भौतिक वातावरण और मानव के भौतिक वातावरण के मूल तत्व, भौतिक वातावरण और उसके साथ ही मानव के भौतिक वातावरण के मूल तत्व का जो जो अन्योन्यन क्रिया है, अन्योन्य क्रिया, उसी का अध्ययन ही भूगोल है। इनके बीच में जो सतत रूप से आवाजाही हो रही है, यही भूगोल के अध्ययन का क्षेत्र है और इसको हम ऐसा ही माने। जो मूल तत्व की मैं बात कर रहा हूँ, भौतिक वातावरण के मूल तत्व यानी मिट्टी, जल, लकड़ी, आ, ये जो आदि चीज़ें हैं, इसका उपने उसने तकनीकी कौशल के बल पर इसका उसने अन्य तरीके से उपयोग करना शुरू किया। उदाहरण के लिए लकड़ी, जिसको पूर्व में वो कभी कुछ उसका उपयोग जानता ही नहीं था, बहुत कालों बाद कालांतर में उसका उपयोग उसने औजार के रूप में जानना शुरू किया। औजार के बाद फिर लकड़ी से उसने आग लगाना सीखा, ठंड से बचना सीखा, उसके बाद उस लकड़ी से उसने घर बनाना सीखा और आज लकड़ी से वह कागज़ भी बनाता है, पेपर बनाता है। तो लकड़ी तो भौतिक चीज़ है ना, मूल चीज़ थी। उसी प्रकार जल, पूर्व में जब वर्षा होती थी तो वह जानता नहीं था इस जल का क्या उपयोग है, मात्र पानी पीने के उसका अन्य कोई उपयोग उसको आता नहीं था। फिर उसने सफाई के लिए उस जल के उपयोग का आ, की ज़रूरत समझी। उसके बाद धीरे धीरे आज हम इस स्तर पे आ गए हैं कि जल से हम ऊर्जा पैदा करते हैं, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी, रोशनी प्रदान करता है। ये जो विकास है मूल तत्वों से किया गया, यह परिवर्तन प्रकृति को कितना प्रभावित कर रहा है, किस रूप में प्रभावित कर रहा है, यह भी भूगोल के अध्ययन का क्षेत्र है। उसके साथ ही मिट्टी की भी यदि बात करें तो मिट्टी के पहले मिट्टी मिट्टी का कोई उपयोग ही नहीं समझता था आदमी, आदि मानव को कुछ उपयोग ही नहीं मालूम रहा होगा। फिर मिट्टी के बर्तन बनाए गए। तो इस प्रकार उसने अपने इस मिट्टी के को मॉडिफाई किया और एडेप्टेशन के बाद मॉडिफिकेशन के स्टेज में उसने बर्तन बनाना सीखा, फिर इसको पक्का करना सीखा, फिर मिट्टी से ईंट बनाना सीखा और देखा जाए तो मिट्टी से विशाल इमारतें बनती हैं।
ये जो मूल, जो इस तरह मानव ने अपनी सृजनात्मक क्षमता को स्वतंत्र होकर प्रकृति के अंदर नित नई संभावनाओं को जो निकाला है, ये इसीलिए संभव हुआ है क्योंकि हम भूगोल की तरह गहन अध्ययन करते हैं। इसमें हम देखते हैं कि वर्तमान मानवाकृत प्रकृति मानव प्रकृति को प्रभावित कर रहा है और प्रकृति मानव को प्रभावित कर रहा है और ऐसा एक दूसरे को प्रभावित करते हुए हम देखते हैं कि प्रकृति प्रभावित मानव और मानव प्रभावित प्रकृति के संबंध और इसके बदलते हुए स्वरूप बड़ा स्पष्ट दृष्टिगोचर होता है। भूगोल की इसी अंत प्रक्रियात्मक को, इसी अंत प्रक्रियात्मक संबंध का अध्ययन हम अब भूगोल में करते हैं, वर्तमान भूगोल में करते हैं और तकनीकी विकास के साथ बढ़ते हुए संचार, बढ़ते हुए अन्य सुविधाएँ, परिवहन की सुविधाएँ एवं संगठन आदि का भी अध्ययन इस माध्यम से किया जाता है। तो इस प्रकार बारंबार यह बताने की कोशिश है कि भूगोल का अध्ययन हमारे धरातल से जुड़ा हुआ है। भूगोल का अध्ययन हमारे और प्रकृति के बीच के संबंधों से का अध्ययन है और सतत परिवर्तनशील होने के नाते परिवर्तनशीलता, उसके कारण, कारक और प्रकार, ये भी हम इस भूगोल के विषय का एक हिस्सा होता है। भूगोल ऐसे विषय के रूप में मानव व भौतिक वातावरण मध्य गत्यात्मक अंतःक्रिया से उसने अब गत्यात्मक सतत गति बनी हुई है। इस बात को समझें कि भूगोल एक ऐसे विषय के रूप में मानव और भौतिक वातावरण के मध्य गत्यात्मक अंतःक्रिया से उपजे तथ्यों, उसके विवरण और उसके साहचर्य एवं अंतर संबंध का अध्ययन है। तथ्यों का, कैसे उपजे तथ्यों का? मानव और प्रकृति के बीच के संबंधों से उपजे तथ्यों का, उनके साहचर्य का, साथ साथ दोनों रह रहे हैं, एक इकाई के रूप में रह रहे हैं, इस एक इकाई के रूप में रहने का परिणाम और उसके साथ ही इन दोनों के बीच में कैसा संबंध है, क्या संबंध है, इसका अध्ययन ही भूगोल का एक तरीके से मुख्य विषय है।
भूगोल एक समाकलन विषय के रूप में, समाकलन विषय अर्थात geography as an integrating discipline, सम आकलन। इंटीग्रेटिंग मतलब मिलाने वाला विषय, एक दूसरे को जोड़ने वाला। भूगोल विषय को समझने के लिए समाकलन को समझना बहुत ज़रूरी है। आखिर समाकलन है क्या? भूगोल में यथार्थता को समझने की समझ है यथार्थ, क्योंकि भूगोल एक संश्लेषणात्मक विषय है। संश्लेषणात्मक से तात्पर्य है सिंथेसिस। आपने पढ़ा होगा थीसिस, फिर एंटीथेसिस, फिर उसके बाद सिंथेसिस। सिंथेसिस में संश्लेषण होता है। तो इस प्रकार भूगोल एक संश्लेषणात्मक विषय है जो क्षेत्रीय संश्लेषण का विषय का प्रयास करता है और पृथ्वी के अध्ययन में एक तरीके से समग्रात्मक दृष्टिकोण अपनाता है। ये समग्रात्मक या जिसे हम होलिस्टिक कह सकते हैं, समग्र, सारे बिंदुओं को जोड़ते हुए समग्र, उससे बना है समग्र, तो समग्रात्मक या होलिस्टिक अप्रोच, होलिस्टिक दृष्टिकोण अपनाता है वैश्विक परिप्रेक्ष्य में। लेकिन साथ ही क्षेत्रीय परिप्रेक्ष्य में वह एक तरीके से थोड़ा सा अलग होता है। अर्थात पृथ्वी के अध्ययन में वह एक होलिस्टिक अप्रोच अपनाता है। भूगोल इस बात को मानता है कि संपूर्ण विश्व एक परस्पर निर्भर तंत्र है, परस्पर निर्भर तंत्र। इस बात को समझने की ज़रूरत है कि एक दूसरे पर निर्भर तंत्र है। जैसे श्रव्य दृश्य माध्यम, श्रव्य दृश्य माध्यम अर्थात ऑडियो विजुअल मीडिया और सूचना तकनीकी ने आंकड़ों को बहुत समृद्ध बना दिया है। और जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, उस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और ऑडियो विजुअल मीडिया के कारण जो आंकड़े आ रहे हैं, बहुत आ रहे हैं, आंकड़ों का अंबार लगा हुआ है। विकसित तकनीक ज्ञान ने केवल दो स्थानों के मध्य की दूरी कम की है, बल्कि प्राकृतिक तथ्यों और आर्थिक पैरामीटर के निरीक्षण और परीक्षण के भी बेहतर अवसर प्रदान किए हैं। इस ये बहुत समझने की बात है कि ये जो तकनीक आई है ऑडियो विजुअल मीडिया और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इसमें दो मत नहीं कि निरीक्षण और परीक्षण के बेहतर अवसर आए हैं साथ, लेकिन उसके साथ ही साथ दूरियाँ भी कम किया है और दूरियाँ कम होने से और ये ऑडियो विजुअल मीडिया और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के कारण हमारे लिए यह काम बड़ा सरल हो गया है कि इन आंकड़ों का अध्ययन किया जाए, समुचित अध्ययन किया जाए और इनसे सही निष्कर्ष निकाले जाएँ। भूगोलवेत्ता को धरातल के सभी संबंधित क्षेत्रों की व्यापक समझ रखने की आवश्यकता होती है, उसकी ज़रूरत होती है। जितना भी धरातल का जो आ, उसका जो अन्य विषयों से जो कनेक्ट है, अन्य विषयों से जो क्षेत्रों से जो उसका संबंध है, उसे उससे जानना ज़रूरी रहता है। भूगोल का विभिन्न सामाजिक, प्राकृतिक एवं जैविक विज्ञानों से क्या संबंध है, यह हमें अच्छी तरह समझना होगा। क्योंकि सामाजिक विज्ञान का जैसा मैंने पूर्व में ज़िक्र किया, जिसमें इतिहास, भूगोल या राजनीति शास्त्र, मानव विकास शास्त्र आदि आदि ऐसे विषय जुड़े हुए हैं। और जहाँ विज्ञान की बात करें, प्राकृतिक विज्ञान की, वनस्पति शास्त्र आदि, तो इनके साथ जो इसके संबंध है उसको समझने की हमको विशेष कोशिश करनी चाहिए, जिसका प्रयास हमने किया है, जो आप चित्र देख रहे हैं उस पर है। इस चित्र के अध्ययन से हम भूगोल का अन्य विषयों से संबंध कैसे है ये आप समझ रहे हो। आप समझ सकते हैं कि कैसे भूगोल इन सब विषयों से जुड़ा हुआ है। ये स्पष्ट समझ जाओ कि भूगोल ऐसा एकमात्र विषय है जो यथार्थ को समग्रता, होलिस्टिक में समाकलित करने की क्षमता करता है। ये एक इसकी बहुत बड़ी खूबी है कि जो यथार्थ है इसको हर एक के साथ जोड़ते हुए समग्रता में समाकलित कर देता है, समग्रता में को जोड़ता है और प्राकृतिक या सामाजिक सभी विषयों अथवा विज्ञानों का एक मूल उद्देश्य है। भूगोल ही एक ऐसा विषय है जो यथार्थता से जुड़े तथ्यों के तात्पर्य की ओर इशारा करता है। जहाँ तक ये प्राकृतिक या सामाजिक विषयों की बात है, इनका मूल उद्देश्य यथार्थता का को ज्ञात करना, यथार्थता को बताना, पता करना।
जो यथार्थ है वह कुछ छिपा न रह जाए। प्रयास करना कि पूरा यथार्थ अपने पूर्ण रूप में हमारे सामने आ जाए। लेकिन भूगोल भूगोल उससे एक कदम आगे है। इस दृष्टि से कि वो यथार्थता से जो जुड़े तथ्य हैं, इसके तात्पर्य की ओर इशारा करता है, इसके तात्पर्य को हमको बोधगम्य कराता है, इसके तात्पर्य को बताता है कि आखिर क्यों है ऐसा, जो कुछ है, जो कुछ यथार्थ है वह ऐसा क्यों है, उसमें भूगोल का अध्ययन अहम हो जाता है। आज जो दुनिया है वो एक तरीके से बड़ी छोटी हो चली है, संचार माध्यमों के कारण भी मूल रूप से, और भौगोलिक दृष्टि से छोटी नहीं हुई है। उसका पृथ्वी का साइज और आकार अभी भी वही जो पूर्व लाखों साल पूर्व था। छोटी इस दृष्टि से हुई है कि संचार माध्यम के कारण अब हम एक दूसरे से बहुत निकट हैं, चाहे वो त्वरित गति के परिवहन साधनों के कारण, चाहे वह त्वरित कम्युनिकेशन सिस्टम के कारण जिसमें मोबाइल और इंटरनेट आदि हैं। तो एक विश्व जो है आज का, वो एक तरीके से ग्लोबल विलेज बन गया, एक छोटा विलेज बन गया है। विभिन्न स्थानों और विषय के मध्य जो समाकलन किया गया है, जो इंटीग्रेशन किया गया है, ये उसी का परिणाम है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि भूगोल तथ्यों का, वास्तविकता के तथ्यों का, यथार्थता का और यथार्थता के में निहित जो अर्थ हैं उनको बताने का कार्य करता है। भौतिक भूगोल और प्राकृतिक विज्ञान। प्रारंभ में ही मैंने आपको बताया कि हम भौतिक भूगोल के तहत, भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत के तहत हम ये अध्याय पढ़ रहे हैं कि भूगोल एक विषय के रूप में। अब हम भौतिक भूगोल को प्राकृतिक विज्ञान से उसका संबंध देखें। अभी हमने देखा कि भूगोल क्या है, भूगोल क्यों पढ़ते हैं, भूगोल की उपादेयता क्या है, और साथ ही हमने ये भी जाना कि प्रकृति और मानव के बीच कैसा संबंध है और इन संबंधनों के मायने क्या हैं। अब हम बढ़ते हैं भौतिक भूगोल और प्राकृतिक विज्ञान, यानी physical geography and natural science. What is the meaning of physical geography and natural science? पूरी पृथ्वी जो होती है, जो पूरी जो आप पृथ्वी देख रहे हैं ग्लोब में, ये भूगोल का अध्ययन क्षेत्र है। पृथ्वी में वह हिस्सा भी है जो समुद्र के रूप में है, क्योंकि समुद्र के नीचे भी तो पृथ्वी है। तो ये जो पूरी पृथ्वी है, ये उसका अध्ययन क्षेत्र है, किंतु अध्ययन इतना विशाल हो गया है, पूरी पृथ्वी की विविधता इतनी है, और विविधताओं के कारणों को समझना और उनके क्षेत्रीय स्थानिक कारणों से जोड़ना इतना विशाल हो चुका है कि अब इसके भी बहुत सी विशालता के कारण कई शाखाओं में से विभक्त कर दिया, कई शाखाओं में बांट दिया भूगोल को भी। सामाजिक कक्षा पांचवी तक भूगोल के एक आध अध्याय हमने पढ़े थे, आपने पढ़े होंगे। उसके बाद माध्यमिक शिक्षा आते आते भूगोल को सामाजिक विज्ञान के तहत अध्ययन किया हमने। ग्यारहवीं में हम भूगोल को एक अलग विषय के रूप में पढ़ रहे हैं और आगे के बारे में आपको संभावनाएँ बता रहे हैं कि कैसे भूगोल इतना विशाल हो चुका है कि वह स्वयं कई विषयों में विभक्त हो चुका है। जैसे उदाहरण के लिए पृथ्वी की विशालता की यदि बात करें तो पृथ्वी के तीन भाग हैं, जलखंड, थलखंड, जलमंडल, थलमंडल और वायुमंडल। इसमें जलमंडल और थलमंडल तो दृश्यमान हैं, दिखाई देते हैं, दृष्टिगोचर हैं, यू कैन सी इट. वायुमंडल जो पृथ्वी के चारों ओर है, यह अदृश्य है, दिखाई नहीं देता। हाँ, हम इतना जानते हैं कि वायुमंडल कहाँ तक है, तो अभी वैज्ञानिक प्रगति के बाद, लेकिन अन्यथा यदि देखा जाए तो दृश्यमान है जल और थलमंडल, लेकिन मानव जो है वह इन तीनों मंडलों के या तीनों मंडलों पर निर्भर है, उन पर आश्रित है। परंपरागत जो विषय है, भूविज्ञान एक विषय, दूसरा मौसम विज्ञान, तीसरा जल विज्ञान, उसके बाद मृदा विज्ञान, मृदा भूगोल, जिसे हम कह सकते हैं मृदा यानी मिट्टी, जो कि भौतिक भूगोल की शाखाएँ हैं। सो बाद में ये जो विज्ञान है ये बाद में किस रूप में बदले देखिए भूगोल के तहत, भू आकृति विज्ञान, जलवायु विज्ञान, समुद्र विज्ञान, मृदा भूगोल विज्ञान आदि आदि। अर्थात कहने का तात्पर्य यह है कि हम पूर्व में जहाँ जल विज्ञान पढ़ रहे थे, अब जल विज्ञान स्वयं में इतना विशाल क्षेत्र हो चुका है, इतना विशाल विषय हो चुका है कि जल विज्ञान के तहत अब हम समुद्र विज्ञान पढ़ते हैं अलग, नदी नहरों का अलग अध्ययन होता है और हिम से आने वाले पानी का अलग अध्ययन होता है। उसी प्रकार भू आकृति, पहले जो विषय था वह केवल भौतिक भूगोल था और अब वो बदलकर, अब वो बढ़कर भू आकृति विज्ञान हो गया है, जलवायु विज्ञान हो गया है। सो ये जो संबंध, ये इस बात को स्पष्ट करता है कि ये सभी प्राकृतिक विज्ञान से बड़ा निकट संबंध रखते हैं। प्राकृतिक विज्ञान यानी भौतिक विषय, जल, मृदा आदि, और उनसे जुड़े हुए जो विषय अन्य निकले वे भूगोल का हिस्सा हैं और उससे इनका बड़ा निकट का संबंध है, क्योंकि भौतिक भूगोल से प्राप्त सभी सूचनाएँ प्राकृतिक विज्ञान के मूल में हैं, या दूसरे शब्दों में कहें कि उनके मूल में प्राकृतिक विज्ञान है। यदि हम भू आकृति विज्ञान में कुछ अध्ययन करते हैं तो भू आकृति विज्ञान में जो हमको जानकारियां, सूचनाएं मिलती हैं, जिसका हम विश्लेषण करते हैं भू आकृति विज्ञान के तहत, ये जानकारियां हमें प्राकृतिक विज्ञान के विषय से मिलती हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि प्राकृतिक विज्ञान और भूगोल इनमें बड़ा ही निकट का संबंध है, बड़ी ही निकटता है। जीव विज्ञान, वनस्पति विज्ञान और उसके साथ ही हम देखें तो पारिस्थितिकी विज्ञान भौतिक भूगोल का जैव भूगोल का हिस्सा है। यानी भूगोल विषय स्वयं विभक्त हो चुका है जैव भूगोल में, मानव भूगोल, प्राकृतिक भूगोल आदि आदि, भौतिक भूगोल। तो इसमें जो हम पढ़ रहे हैं वनस्पति विज्ञान यदि हम पढ़ें या पारिस्थितिकी विज्ञान पढ़ें या उसके साथ ही हम दूसरा जो विषय ले विज्ञान का वो जीव विज्ञान, तो ये जैव भूगोल का हिस्सा समझे जाएंगे। तो इस प्रकार भूगोल इस प्रकार भूगोल से भी इनका बड़ा निकट का ताल्लुक है, संबंध है। संपूर्ण पृथ्वी का प्रत्यक्ष अध्ययन तो संभव है नहीं। इतनी विशाल पृथ्वी, इतनी विविधता, इतनी विशालता, उसमें इस बात को सोचना कि हम व्यक्तिगत रूप से जाकर पृथ्वी का अध्ययन कर सकें विभिन्न क्षेत्रों का, ये संभव नहीं है। तो इसे कैसे पढ़ते हैं, इसका अध्ययन कैसे किया जाता है? मानचित्रों के माध्यम से। दूसरे शब्दों में भूगोल के अध्ययन के लिए मानचित्र बहुत अहम है। स्केच, मानस या मेंटल मानचित्र कला यानी कार्टोग्राफिक आर्ट या कार्टोग्राफिक वर्क में भी निपुण होना हमें बहुत ज़रूरी है। मैप ज्योग्राफी, जिसमें जो कार्टोग्राफिक वर्क का एक हिस्सा है, जिसमें नक्शे बनाने का काम होता है, ये एक बड़ी कलात्मक हुनर है। इसलिए ज़रूरी है कि एक भूगोल भूगोल का अच्छे छात्र होने के नाते भूगोल का समुचित अध्ययन करने वाले विद्यार्थियों के लिए ज़रूरी है कि वे स्वयं एक अच्छे कलाकार भी हों, जो थ्री डायमेंशनल पिक्चर भी, थ्री डायमेंशनल इमेजेस भी, थ्री डायमेंशनल ड्राइंग भी पृथ्वी के सतहों की, धरातल की या अन्य प्राकृतिक चीज़ों की बना सकें। ये जो विषय है सोशल साइंस, मूल रूप से ये तो कल्पना का विषय है। तो कलाकार जो है वो कल्पना की उड़ान में रहता है, वो बहुत कल्पनाशील रहता है। और चूंकि भूगोल सोशल साइंस का विषय है, ये ज़रूरी है, स्वाभाविक है कि वह एक अच्छा कलाकार हो, यदि उसे अच्छा भूगोलवेत्ता बनना है तो, या एक भूगोल का अच्छा विद्यार्थी बनने के लिए आवश्यक है। भूगोल और प्राकृतिक विज्ञान के बाद अगला जो बिंदु है वह भूगोल और सामाजिक विज्ञान। सामाजिक विज्ञान यानी सोशल साइंस। सोशल साइंस को हम कह सकते हैं सामाजिक विज्ञान में जैसे अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र, दर्शन शास्त्र और कला आदि आदि, ये सब विषय उसमें आते हैं सामाजिक विज्ञान में। तो भूगोल की शाखाएं मानव भूगोल, राजनैतिक भूगोल, सामाजिक भूगोल, आर्थिक भूगोल, इस बात की ओर संकेत करते हैं कि ये सामाजिक अध्ययन के विषयों से काफ़ी निकट है। जैसा मैंने बताया अभी आपको कि सामाजिक विज्ञान के विषय अर्थशास्त्र, कला, दर्शन, इतिहास, भूगोल और इतिहास, भूगोल, राजनीति विज्ञान आदि आदि हैं। इन्हीं से उपजे हुए विषय हैं अन्य। और इन अन्य विषयों की यदि हम बात करें तो जैसे सामाजिक भूगोल, मानव भूगोल और उसके साथ ही राजनैतिक भूगोल, आर्थिक भूगोल, तो इनके बीच में भी बड़ा प्रगाढ़ संबंध है। और जिस प्रकार भौतिक भूगोल और प्राकृतिक विज्ञान में भौतिक भूगोल की मूल जानकारियाँ एक तरीके से हमें प्राकृतिक विज्ञान के विषयों से मिलती हैं, ये जानकारियाँ प्राकृतिक विज्ञान के मूल में हैं, उसी तरह सामाजिक विज्ञान और भूगोल का भी परस्पर संबंध है, बड़ा घनिष्ठ संबंध है। इतिहास बताता है कि पृथ्वी पर जो भी घटना हुई है, कहीं भी जो भी घटना घटित हुई, उसके पीछे स्थानिक विशेषताएँ जुड़ी रही हैं। क्षेत्रीय विशेषताएँ, उस स्थान की विशेषताएँ, भौगोलिक विशेषता, धरातलीय विशेषता, इसका निश्चित रूप से संबंध रहा है। जलवायु की विशेषता आदि आदि। तो किसी भी घटना के पीछे इतिहास में ये स्पष्ट है कि स्थानिक विशेषताओं ने एक अहम रोल खेला है, अहम भूमिका अदा की है और इसलिए इन सबसे विशेषता। तो जिस तरह राजनीतिक भूगोल एक इकाई के रूप में राज्य और उसकी जनसंख्या के राजनीतिक व्यवहार का अध्ययन है, राजनीतिक भूगोल जिस तरह राज्य और वहाँ रहने वाली जनसंख्या के राजनीतिक व्यवहार का भूगोल है, जिस तरह एक हम कह सकते हैं जनसांख्यिकी भूगोल, वह जनसंख्या और वहाँ के लोगों के लिंग के अनुपात आदि के अध्ययन का विषय है, उसी प्रकार मानव भूगोल मानव के क्रमिक विकास के अध्ययन का विषय है। क्रमिक विकास का अध्ययन मानव भूगोल और मानव शास्त्र, इसमें बड़ा गूढ़ निकटता का संबंध हम देख सकते हैं। पृथ्वी की विभिन्न आबादी के स्थानों के लिए जैसे हम जनांकिकी भूगोल का अध्ययन करते हैं, ऐसे ही मानव भूगोल और मानव विज्ञान इसमें भी घनिष्ठ संबंध है।